नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का V K STUDY CHANNEL ALLAHABAD पर हार्दिक स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस के जो उन्नीस जून को पेपर हुआ था उसी का हम रिवीजन कराएंगे। आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें और परीक्षा से पहले एक बार पूरा रिवीजन करके जाएं जितने भी पेपर हुए हैं। तो देरी न करते हुए अपना चालू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस विख्यात व्यक्ति ने 2018 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान प्राप्त किया? तो ये करंट का क्वेश्चन है। विकल्प ए है गुलाम मुस्तफ़ा खान, विकल्प बी है शारदा सिन्हा, विकल्प सी है एम एस धोनी, विकल्प डी है पंकज आडवाणी। तो इसमें जो बड़ा दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान पाए थे वे थे गुलाम मुस्तफ़ा खान। तो इसका आंसर विकल्प ए सही है। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए के पहले महानिदेशक के पद पर हाल ही में किसे नियुक्त की हुई है? दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए के पहले महानिदेशक के पद पर हाल ही में किसकी नियुक्ति हुई है? तो इसमें पहला विकल्प है राजेश कुमार चतुर्वेदी, दूसरा जो जोसेफ एमानुएल, विकल्प सी है अनीता करवाल, विकल्प डी है विनीता जोशी। तो इसमें पूछा कि राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी के पहले महानिदेशक के पद पर हाल ही में किसकी नियुक्ति हुई है? विकल्प ए है राजेश कुमार चतुर्वेदी, विकल्प बी है जोसेफ एमानुएल, विकल्प सी है अनीता करवाल, विकल्प डी है विनीता विनीत जोशी। तो इसका आंसर जो है विकल्प बी विनीत जोशी है। अगला क्वेश्चन है तीसरा, जी ट्वेंटी की बैठक 2018 में स्पेस में होगी। क्वेश्चन था तीसरा, जी ट्वेंटी की बैठक 2018 में स्पेस में होगी। Rio de Janeiro, Buenos Aires, Mexico City, Istanbul. तीसरा क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी की बैठक 2018 में होगी। Rio de Janeiro, Buenos Aires, Mexico City, Istanbul. तो इसका जो बैठक होगा वह होगा ब्यूनस आयर्स में। ये करंट का क्वेश्चन है, इसका रिवीजन की कोई ज़रूरत नहीं, फिर भी पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन चौथा है, 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की, जिसमें दोनों भारतीय अध्ययन और पश्चात सामाजिक तथा भौतिक विज्ञान पाठ्यक्रम प्रस्तुत किया गया था? विकल्प ए है अरविंद अरविंदो घोष, विकल्प बी है रहमान राम मोहन राय, विकल्प सी है ईश्वरचंद्र विद्यासागर, विकल्प डी है स्वामी विवेकानंद। चौथा क्वेश्चन है, वेदा 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की, जिसमें दोनों भारतीय अध्ययन और पश्चात सामाजिक तथा भौतिक विज्ञान पाठ्यक्रम प्रस्तुत किया गया था? विकल्प ए है अरविंदो घोष, विकल्प बी है रहमान राम मोहन राय, विकल्प सी है ईश्वरचंद्र विद्यासागर, विकल्प डी है स्वामी विवेकानंद। तो इसका आंसर जो है विकल्प बी राम मोहन राय जी हैं। अगर आप लोगों को लग रहा हो कि हम सब स्लो पढ़ा रहे हैं तो आप लोग जाकर स्पीड बढ़ा सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश को पहले सिलोन कहा जाता था? विकल्प ए है मालदीव, विकल्प बी है श्रीलंका, विकल्प सी है मॉरिशस, विकल्प डी है सूरीनाम। तो जो सिलोन है उसे श्रीलंका को कहा जाता है, श्रीलंका को पहले सिलोन कहा जाता था। अगला क्वेश्चन छठवां है, सोलह सौ नवासी में स्पेस नहर के खुलने से भारत से यूरोप की दूरी सात हज़ार किलोमीटर कम हो गई। तो वह कौन सी नहर थी जिसे खुलने से यूरोप की दूरी कम हो गई? तो पहला विकल्प है पनामा, विकल्प बी है कील, विकल्प सी है स्वेज, विकल्प डी है वोल्गाडॉन। तो क्वेश्चन है अठारह सौ उनहत्तर में स्पेस नहर के खुलने से भारत की यूरोप की दूरी सात हज़ार किलोमीटर कम हो गई। विकल्प ए पनामा, विकल्प बी सोल कील, विकल्प सी है स्वेज, विकल्प डी है वोल्गाडॉन। तो वह नहर थी स्वेज नहर थी जिससे खुलने से सात हज़ार किलोमीटर की लंबाई कम हो गई। अगला क्वेश्चन सतवां है, गणतंत्रता दिवस 2018 की परेड के मुख्य अतिथियों में से एक मुख्य अतिथि कौन थे? विकल्प ए विद्या देवी भंडारी, विकल्प बी मैत्रीपाल सिरिसेना, विकल्प सी शेख हसीना, विकल्प डी आंग सान सू की। तो इसमें जो मुख्य अतिथि थे वह थे आंग सान सू की। अगला क्वेश्चन आठवां है, निम्न में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने खाद्य उत्पादों की बिक्री के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Flipkart, Snapdeal, Amazon India, Paytm. तो इसका आंसर जो है विकल्प सी अमेजन इंडिया से हस्ताक्षर पर समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। अगला क्वेश्चन नवा है, निम्न में से कौन एक वैज्ञानिक होने के साथ साथ एक महान उद्योगपति भी थे जिन्होंने भारत में कई उद्योग की स्थापना की? C V Raman, J C Bose, Vikram Sarabhai, होमा होमी जहांगीर भाभा। तो वह थे विक्रम साराभाई जो एक वैज्ञानिक के साथ साथ उद्योगपति भी थे। अगला क्वेश्चन है दसवां, a better India a better world पुस्तक के लेखक कौन है? विकल्प ए किरण बेदी, विकल्प B N R N R Narayan Murthy, विकल्प सी सुधा मूर्ति, विकल्प सी शशि थारूर। तो इसका आंसर विकल्प B N R Narayan Murthy ji थे जो a better India a better world पुस्तक के लेखक थे। अगला क्वेश्चन है ग्यारहवां, निम्न दक्षिण में से कौन सा अगला क्वेश्चन ग्यारहवां, निम्न खिलाड़ियों में से कौन 2018 की हालिया दक्षिण अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया टेस्ट की श्रृंखला में गेंद से छेड़छाड़ के मामले में सम्मिलित नहीं था? David Warner, Steve Smith, Tim Paine, Cameron Bancroft. इसमें छांटना की जो छेड़छाड़ के मामला था उसमें कौन सम्मिलित नहीं थे? तो इसमें डेविड वार्नर, स्टीव स्मिथ और कैमरान बैंक्रा बैंक्राफ्ट ये सब सम्मिलित थे और जो टिम पेन थे ये सम्मिलित नहीं थे। तो इसका आंसर विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बारहवां है, फारेनहाइट में जल का क्वथनांक होता है सौ डिग्री फारेनहाइट, दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट, डेढ़ सौ डिग्री फारेनहाइट, दो सौ चौवालीस डिग्री फारेनहाइट। तो फारेनहाइट में जल का क्वथनांक जो होता है वह दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा बागान फसल नहीं है? काफ़ी, चाय, काजू, मोटे अनाज। तो बागान फसल जो नहीं है वह है मोटे अनाज, और काफ़ी, चाय, काजू ये सब बागान फसल में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, तूर दाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो तूर दाल को अरहर के नाम से जाना जाता है। ज्वार, मूसर, रोग, रागी ये सब के नाम से नहीं जाना जाता, तूर दाल जो है अरहर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, स्पेस का प्रयोग हवा, बल और वेग को मापने में किया जाता है। विकल्प ए है स्पीडोमीटर, विकल्प बी है लैक्टोमीटर, विकल्प सी है थर्मामीटर, विकल्प डी है एनिमोमीटर। तो इसका आंसर विकल्प डी है एनिमोमीटर। जो थर्मामीटर इससे तापमान नापा जाता है, और जो लैक्टोमीटर है इससे दूध की शुद्धता नापा जाता है, और जो स्पीडोमीटर है इससे जो मोटरसाइकिल में पहियों में गति नापने के काम करता है स्पीडोमीटर। अगला क्वेश्चन सोलहवां है, भारत में राष्ट्रीय Hindi दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय Hindi दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। और चौदह नवंबर को जो है विश्व मधुमेह दिवस, और जो चौदह दिसंबर है इसमें राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, और जो चौदह जून है इसमें विश्व रक्तदान दिवस मनाए जाते हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन सत्रहवें पे, मानव अधिकार के सार्वभौम की घोषणा का अनुच्छेद छः किसमें संबंधित है? तो इसमें विकल्प ए है कानून के समक्ष एक व्यक्ति के रूप में मान्यता का अधिकार, विकल्प बी है समक्ष न्यायाधिकरण द्वारा प्रतिकार का अधिकार, विकल्प सी है मनमानी गिरफ्तार और निर्वासन से स्वाधीनता, विकल्प डी है कानून के समक्ष समानता का अधिकार। तो इसमें अनुच्छेद छः है, इसमें तो नागरिकता से संबंधित है, फिर भी इसमें आयोग ने विकल्प ए माना कानून के समक्ष एक व्यक्ति के रूप में मान्यता का अधिकार। अगला क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई में, दिल्ली में, मुंबई में, बेंगलोर में। अठारहवां क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई, दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, भारत की केंद्र सरकार ने 2008 को भारतीय वर्ष घोषित करने का निर्णय लिया। फलों, दालों, आलू, मोटे अनाज। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारत की केंद्र सरकार ने 2018 को राष्ट्रीय वर्ष घोषित करने का निर्णय लिया। फलों को, दालों, आलू, मोटे अनाज, तो इसे मोटे अनाजों को दिया। अगला क्वेश्चन है, एक स्पेस एक रंग बिरंगा और मंत्रमुग्ध कर देने वाला मेला जो प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश के मेरठ में हो, होली के कुछ दिन बाद मनाया जाता है, वह है कुंभ मेला, नौचंदी मेला, गंगा मेला, शिकारी सिकरी मेला। तो वह मेला है नौचंदी मेला।
अगला क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? Archimedes, Alexander Fleming, Alexander Graham Bell, Louis Pasteur. तो इसकी खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की स्पेस भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषा की सूची प्रदान करती है। ग्यारहवीं अनुसूची, चौथी अनुसूची, बारहवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची। तो इसका आंसर विकल्प डी बारहवीं आठवीं अनुसूची है। जो ग्यारहवीं अनुसूची है ये पंचायत से संबंधित है, जो कि महत्वपूर्ण है। और चौथी जो है राज्यसभा की सीटों का आवंटन से है। और बारहवीं जो अनुसूची है वह नगर पालिकाएँ से है। तो ग्यारहवीं अनुसूची पंचायत से संबंधित संबंधित, बारहवीं है नगर पालिका से संबंधित, चौथी है राज्यसभा सीटों का आवंटन से, आठवीं अनुसूची है भाषा से। अगला क्वेश्चन है, स्पेस की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, महाधिवक्ता, राज्यपाल, महान्यायाधीश। तो इसमें जो महाधिवक्ता हैं, जो महाधिवक्ता हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती और बाकी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, राज्यपाल, महान्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। महान्यायाधीश की नियुक्ति, महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत पहले भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसके प्रत्येक परिवार में कम से कम एक सदस्य के पास बैंक खाता है। महाराष्ट्र, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, केरल। तो इसमें विकल्प डी जो है केरल, यह आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां, उस वाहिनी का चयन करें जो मूत्राशय से मूत्र को शरीर के बाहर ले जाती है। Urethra, uretera, bladder, renal pelvis. तो जो उस वाहिनी का चयन करें जो मूत्राशय से मूत्र को शरीर से के बाहर ले जाती है उसे कहते हैं उरेथरा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस प्रत्येक वर्ष को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय शिक्षा प्रत्येक दिवस को प्रत्येक वर्ष ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है। इस दिन सर्वपल्ली डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म हुआ था। और जो सत्रह सितंबर है इसमें विश्व रोगी सुरक्षा दिवस को मनाया जाता है। अब अगला क्वेश्चन है सत्ताईसवां, संसद द्वारा आठ सितंबर 2016 को संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के तहत जीएसटी अधिनियम पारित किया गया। तो कौन कौन सा था? सत्तानवे, चौरासीवीं, एक सौ एकवीं, एक सौ चौदह। तो वह था अनुच्छेद एक सौ, वह संशोधन था एक सौ एकवां। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित नहीं है? फतेहपुर, जौनपुर, महोबा, श्रावस्ती। तो वह जिला है महोबा, जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग है। तो पूरे देश का क्षेत्रफल के लगभग सात दशमलव तीन परसेंट है, जो कि चौथे स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्र को स्पेस कहा जाता था। पांचाल, अंग, सूरसेन, मत्स्य, तो इसे मत्स्य सूरसेन कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस रोमानी काव्य के लेखक को उनकी कृति मदनाष्टक के लिए जाना जाता है? रहीम, मलिक मोहम्मद जायसी, जियाउद्दीन बरनी, सुल्तान फिरोज तुगलक। तो क्वेश्चन है, निम्न में से किस रोमानी काव्य लेखक को उनकी कृति मदनाष्टक के लिए जाना जाता है? तो वह थे रहीम, जिन्हें मदनाष्टक के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पहली बार अठारह सौ सत्तासी में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार हिंदुस्तान के संपादक कौन थे? तो पत्र से लगभग एक क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो इसका विकल्प ए है महाबली प्रसाद द्विवेदी, विकल्प डी है पदनलाल पुन्ना पदम पुन्नालाल बख्शी, विकल्प सी है मदन मोहन मालवीय, विकल्प डी है भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्वेश्चन उत्तर प्रदेश में पहली बार अठारह सौ सत्तासी में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार हिंदुस्तान के संपादक कौन थे? तो इसका आंसर विकल्प सी है मदन मोहन मालवीय। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस उत्तर प्रदेश में किस वर्ष सभी सरकारी कार्यों के लिए Hindi का प्रयोग करने करना कानूनी तौर पर अनिवार्य कर दिया गया? तो तैंतीसवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष सभी सरकार कार्यों के लिए Hindi का प्रयोग करना कानूनी तौर पर अनिवार्य कर दिया? तो विकल्प ए है उन्नीस सौ सैंतालीस, विकल्प बी है उन्नीस सौ सत्तावन, विकल्प सी है उन्नीस सौ अड़सठ, विकल्प डी है उन्नीस सौ सतहत्तर। तो इसका आंसर विकल्प बी सी है उन्नीस सौ अड़सठ अड़सठ में अनिवार्य कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अकबर के दरबार के मुख्य चित्रकार कौन थे? मीर मुसब्बिर, दोस्त मोहम्मद, दसवंत सर, मीर सैयद अली। तो अकबर के दरबार के मुख्य चित्रकार दसवंत थे। अगला क्वेश्चन है, स्पेस फैजाबाद के एक मुख्य संगीतकार थे जिन्होंने शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली का विकास किया। मुश्तरीबाई, खुशी महाराज, मेहंदी खान, ठाकुर प्रसाद। तो वह थे खुशी महाराज जी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में बुंदेलखंड का लोकप्रिय लोकगीत कौन सा? बिरहा, आला, रसिया, लंगुरिया। तो वह प्रसिद्ध लोकप्रिय लोकगीत जो है वह है आला। अगला क्वेश्चन है सैंतीस, निम्न में से कौन सी नदी भारत में ब्रह्मघाट पर करनाली नदी से जुड़ती है और घाघरा नदी बन जाती है? राप्ती, गंडक, शारदा, सरयू। तो वह नदी है शारदा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन, निम्न से किस खनिज को पीला केक भी कहा जाता है? प्लेटिनियम, यूरेनियम, थोरियम, एल्युमिनियम। तो यूरेनियम को पीला केक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, Hindi का चालू होता है अड़तीस प्रश्न जो है जीएस पूछे गए थे आप लोग से। उनतीसवां प्रश्न है Hindi से, जिनका संबंध अध्यात्म से है, जिनका संबंध अध्यात्म से है के लिए एक ही शब्द होगा, आध्यात्मिक, धार्मिक, शास्त्रीय, नैतिक। तो उनके लिए एक शब्द आध्यात्मिक होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा समरूप भिन्नार्थक है? अवधि, अवधि, अनुचर, नौकर, आदि, अंत, अभिनय, नाटक। इसमें आप लोगों से बताना कि इसमें कौन सा भिन्न है। तो इसमें भिन्न है आप लोगों का विकल्प ए है अवधि और अवध। जो अवधि है इस तरह लिखा गया है, इसका मतलब होता है काल, समय, और जिसमें बड़ी ई का मात्रा लगा उसका अवध देश की भाषा से है, इसीलिए ये दोनों भिन्न है। और अनुचर का मतलब नौकर होता है, आदि का मतलब अंत होता है, अभिनय का मतलब नाटक होता है। अगला क्वेश्चन है, हमें प्रतिदिन सूर्य का नमस्कार, सूर्य नमस्कार करना चाहिए, रेखांकित शब्द को पहचानिए। तो प्रतिदिन जो है वह उपसर्ग है कि अव्यय है, सर्वनाम है कि कारक है? तो यह प्रतिदिन जो है वह उप अव्यय है। अव्यय वह शब्द होते हैं जैसे किसी वाक्य के किसी शब्द के पहले यथा, वे, प्रति, अनु, उप, पर, भर, यति, आवल, आ आदि शब्द लग जाते हैं तो उन्हें अव्यय कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मिलाप शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो मिलाप शब्द में मिल, आप, अप, धन, लाभ, अप, लाभ। तो मिलाप में कौन सा प्रत्यय है? तो मिलाप में बी विकल्प बी आप प्रत्यय है। अगला क्वेश्चन है तिरालीस, प्रतिधन आघात का संधि रूप क्या होगा? प्रत्याघात, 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 प्रतिधन आघात, प्रतिधन आघात, प्रतिधन आघात। तो इसका आंसर विकल्प ए है प्रत्याघात। प्रतिधन आघात का संधि रूप होगा प्रत्याघात। अगला क्वेश्चन है, महाऔषध शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। महाधन औषध, महाधन औषधि, महाधन औषधि, महाधन औषध। तो महाऔषध का संधि विच्छेद महाधन औषध होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द को पहचानिए। पाषाण, कंगड़, प्यासा, पक्ष। तो इसमें जो तद्भव तद्भव शब्द है वह है प्यासा, और पाषाण मीन्स पत्थर, कंगड़ मीन्स कंकड़, पक्ष मीन्स पक्ष। ये सब जो है तत्सम शब्द हैं तीनों, और प्यासा जो है तद्भव शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? आज मैं यहीं रहूँगा, सज्जन लोग भले ही सोचते हैं, क्या तुम कॉलेज जाते हो, अभी तक पत्र नहीं मिला है। तो इसमें जो अशुद्ध वाक्य है वह है सज्जन लोग भला ही सोचते हैं। अगला क्वेश्चन है, मुझे आज खाने का मन नहीं होती है, अशुद्ध अंश स्पष्ट कीजिए। तो इसमें जो अशुद्ध है मुझे आज खाने का मन नहीं होती, तो इसमें कौन सा अशुद्ध है उसे छांटना है। तो इसमें विकल्प डी जो है मन नहीं होती है, यही अशुद्ध है। अगला क्वेश्चन है, वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, पहला कृतवाच्य, दूसरा कर्मवाच्य, तीसरा भाववाच्य। तो इसका आंसर विकल्प ए होगा, वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाक्य को समाप्त करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं अल्प विराम, पूर्ण विराम, विवरण चिन्ह, उपविराम। तो जो वाक्य को समाप्त करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है उसे पूर्ण विराम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, माता पिता लोहे के चने चबाकर बच्चे को पढ़ाते हैं, रेखांकित मुहावरा का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ लोहे के चने चबाकर का मुहावरा बताना है। विकल्प ए है बहुत कठिनाई झेलना, विकल्प बी है स्पष्ट बात करना, विकल्प सी है बहुत ही विश्वास रखना, विकल्प डी है बहुत ही आशा करना। तो इसका आंसर विकल्प ए है बहुत कठिनाई झेलना। अगला क्वेश्चन है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली लोकोक्ति का अर्थ है विशिष्ट और समान व्यक्ति की तुलना, दोनों बराबर होना। विकल्प सी है किसी तरह की जिम्मेदारी न उठाना, विकल्प डी गुण। तो इसका आंसर जो है विकल्प ए है विशिष्ट और समान व्यक्ति की तुलना करना। अगला क्वेश्चन है, जहां एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है वहां अलंकार होता है। यमक, अनुप्रास, श्लेष, उपमा। तो जहां वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है। अगला क्वेश्चन है, जो मासिक शब्द सॉरी जो मासिक समछंद प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं उसे कहते हैं, तो उसे चौपाई कहते हैं। और चौपाई में पंद्रह मात्रा और चौपाई में सोलह मात्राएं होती हैं प्रत्येक चरण में। अगला क्वेश्चन है, भीष्म पितामह आजीवन शादी न करने का प्रण लिया, रेखांकित शब्द का समास होगा। तो इसमें भी आ, आ गया, देखिए आप लोग जो अव्यय है तो इससे अव्ययी भाव क्लियर हो गया, यानी कि यहाँ अव्ययी भाव समास होगा। अगला क्वेश्चन है, करुण रस का अस्थायी भाव है, तो करुण रस का अस्थायी भाव शोक होता है। अगला क्वेश्चन है, वर्णों को समुदाय को क्या कहते हैं? तो वर्णों के समुदाय को वर्णमाला कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। संसार, गौरव, समुदाय, अश्वनी। तो इसमें आप लोगों से बताना है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। तो इसमें स्त्रीलिंग शब्द अश्वनी है। संसार, गौरव, समुदाय ये सब पुल्लिंग हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जोड़ा सही नहीं है? बेटी का बहुवचन क्या होता है? बेटियां। डिबिया का डिबियां। श्रोता का श्रोतागण, वध का वधुएं। तो इसमें जो गलत है वह डिबिया का डिबिया नहीं होता, इसमें डिबिये होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में निम्नलिखित में से संबंध कारक वाले वाक्य को पहचानिए। राम खाना खाता है, राधा का कुत्ता बहुत तेज दौड़ता है, राम ने रामू ने रावण को मारा, माँ अपने बच्चे को मारती है। तो इसमें कौन सा संबंध वाला वाक्य है उसे पहचानना है। तो इसमें संबंध वाला जो है वाक्य है, राधा को कुत्ता बहुत तेज दौड़ता है, यही संबंध प्रकट करता है। अगला क्वेश्चन है साठ, निम्नलिखित में शब्दों में विशेषण की विशेषण को पहचानिए। ऐतिहासिक, उपासना, आश्वासन, अपेक्षा। तो इसमें जो विशेषण है वह विकल्प ए ही है, ऐतिहासिक। अगला क्वेश्चन है, जगाना मूल रूप किस क्रिया का प्रेरणार्थक रूप है, क्या होगा? अगला क्वेश्चन इकसठ है, जगाना मूल रूप क्रिया का प्रेरणार्थक रूप क्या होगा? जगाना, जगवाना, जगावना, जाग। तो इसका प्रेरणार्थक रूप जगाना होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से पूर्ण वर्तमान काल को स्पष्ट कीजिए। अब हमारे पढ़ने का समय हो गया, वह घूमने जा रही है, वह पढ़ रहा था, मैं बाहर जाऊंगी। तो इसमें कौन सा पूर्ण वर्तमान काल है? आप लोग टेंस पढ़ लिए, एक तो उसको दो क्वेश्चन तो जरूर आते हैं टेंस से। तो इसका आंसर विकल्प ए है, अब हमारे पढ़ने का समय हो गया है, जो पूर्ण वर्तमान काल है। अगला क्वेश्चन है, सुरेश गीत गा रहा था, वाक्य में काल है। तो इसका आंसर बताइए आप लोग। विकल्प ए है पूर्णभूत, विकल्प बी है पूर्णभूत, विकल्प सी है समानभूत, विकल्प डी है असनभूत। तो इसका आंसर जो है विकल्प ए अपूर्णभूत है। अगला क्वेश्चन है, पक्षी दाना चुग रहा है, रेखांकित शब्द पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसमें बताना है आप लोगों को कि पक्षी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। पंकज है, अंडज है, खग है, नभचर है। तो पंछी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पंकज है कि अंडज है कि खग है कि नभचर। तो पंक पक्षी का पर्यायवाची शब्द पंकज नहीं होता है। अंडज, खग, नभचर ये सब पक्षी के पर्यायवाची, पंकज कमल का पर्यायवाची होता है। अगला क्वेश्चन है, हमें अनाथ बच्चों की मदद करनी चाहिए, रेखांकित शब्द का विलोम बताइए। अनाथ का विलोम क्या होता है? सनाथ, अग, अपहिज, जिसका कोई न हो। तो अनाथ का विलोम सनाथ होता है। हम आप लोगों को पिछले वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण विलोम शब्द जो कि 240 के आसपास हैं करवा चुके हैं। आप लोग जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग जाकर देख सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है? कनक, अनंत, महावीर, हत्या। तो इसमें जो अनेक अर्थ नहीं देते हैं उसे वह शब्द है हत्या। कनक तो अर्थ एक धतूरा धतूरा ही होता है, एक सोना होता है। तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन पढ़ने गद्यांश दिया, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो भा गद्यांश है, भारत का गौरव बढ़ाने वाले महानुभावों में रविंद्रनाथ टैगोर का स्थान अग्रण्य है, जिनका जीवन सदैव प्रेरणादायी है। उस उनका जन्म सात मई अठारह सौ इकसठ को कलकत्ता में एक बंगाली परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम देवेंद्रनाथ और माता का नाम शारदा देवी था। उनके पिता ब्रह्म समाज के नेता थे। वह महान कवि, कहानीकार, गीतकार, चित्रकार, संगीतकार, नाटककार एवं सच्चे देशभक्त थे। उन्हें ने आठ साल की छोटी उम्र में कविता लिखी थी। काबुलीवाला, मास्टर साहब, पोस्टमास्टर जैसी अर्ध अर्थस्पर्शी कहानियाँ हमें दी हैं। सन 1878 में कानून की पढ़ाई के लिए लंदन गए, लेकिन साहित्य प्रेमी रविंद्रनाथ जी 1880 में बिना उपाधि डिग्री के लिए वापस आ गए। प्रकृति के प्रेमी से रविंद्रनाथ जी ने शांति निकेतन की स्थापना की और 16 अक्टूबर 1905 को उनका नेतृत्व में कलकत्ता में रक्षाबंधन के उत्सव में भंग बंग भंग आंदोलन का आरंभ हुआ। इसी आंदोलन में भारत में स्वदेशी आंदोलन का सूत्रपात हुआ। उनकी सबसे लोकप्रिय रचना गीतांजलि रही, जिसके लिए उन्हें उन जिसके लिए उन्नीस सौ तेरह में उन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। सन उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ जलियांवाला हत्याकांड की उन्होंने भरपूर निंदा की। उनका विरोध इतना तीव्र था कि उन्होंने नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन एवं बांग्लादेश के राष्ट्रगीत अमार सोनार बांग्ला उनकी ही रचना थी रचना है। सर्वतोमुख प्रतिभा रखने वाले रविंद्रनाथ नाथ जी का निधन सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस में कलकत्ता में हुआ। उनका जीवन सदैव पथ प्रदर्शक रहा। तो हम आप लोगों को गद्यांश पूरा दिखा नहीं सकते हैं क्योंकि आप लोगों भी पढ़ नहीं पाएंगे इसमें। इसका विकल्प ही देख लीजिएगा। तो वो इसका सड़सठ क्वेश्चन है, नाइटहुड की उपाधि रविंद्रनाथ ने क्यों लौटाई? उन्हें वह उपाधि नहीं पसंद थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में लौटाई थी। बंग भंग आंदोलन के विरोध में ब्रिटिश शासन ने उनसे ले लिया। तो इसका आंसर विकल्प बी है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में लौटा दिया था। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी रचना को नोबेल पुरस्कार प्राप्त है? काबुलीवाला, मास्टर साहब, पोस्टमास्टर, तो गीतांजलि। तो इनके लिए नोबेल पुरस्कार गीतांजलि पर ही मिला था, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में। अगला क्वेश्चन है, उनहत्तर, रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म सात मई अठारह सौ इकसठ ईस्वी में कलकत्ता में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, उनके पिता कौन से समाज के नेता थे? तो उनके पिता ब्रह्म समाज के नेता थे। अगला क्वेश्चन है, जनगण मन राष्ट्रगान के रचनाकार कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम बाबू, हरिवंश राय बच्चन जी, सरोजिनी नायडू। तो जनगण मन राष्ट्रगान के रचनाकार रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। अगला क्वेश्चन है, कामायनी के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद जी, महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी, सुमित्रानंद पंत। तो आप लोगों का इकहत्तर तक जो गद्यांश से क्वेश्चन था वो समाप्त हुआ। अब कामायनी के रचयिता कौन है इनमें बताना है। तो कामायनी के रचयिता जो है जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? दोहावली, गीतावली, रामचरितमानस, यामा। तो इसमें जो यामा है यह तुलसीदास जी की रचना नहीं है, यह महादेवी वर्मा का है, जो इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी भी पाए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कवियों में से गांधी जी ने किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान दिया? महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रानंद पंत। तो गांधी जी ने मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्र कवि का सम्मान दिया था। अगला क्वेश्चन है, देवदास उपन्यास पर तीन बार फिल्म बन चुकी, उपन्यासकार का नाम क्या है? प्रेमचंद जी, शरतचंद्र चट्टोपाध्याय, धर्मवीर भारती, रामचंद्र शुक्ला जी। तो जो देवदास उपन्यास है इसके रचयिता शरतचंद्र चट्टोपाध्याय हैं। तो पचहत्तर क्वेश्चन हो चुके हैं आप लोगों के। अब आते हैं रीजनिंग पर। तो रीजनिंग में पहला है, लार का मतलब लार ग्रंथियां हैं। इस प्रकार पित्त का मतलब है पेट से, जिगर से, अग्नाशय से, फेफड़े से। तो जिगर का मतलब लीवर ही होता है। तो पित्त रस का निर्माण।